वैसे तो हम और आप सब लोग जब वो हमारे बीश नहीं रहे तो हम सब लोग उनके परिवार से मिले हैं जगे जगे अपनी तरीके से हम लोग उन्हें याद किया है सदान्जली देने भी हम लोग पहुँचे हैं हम और आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं उनके ना रहने पे जो परवारिक कारक्म होते हैं जो हमारे परंप्राओं से जुड़े कारक्म हैं उन्में भी हम और आप लोग शामिल हुए हैं ये एक जीवन का सबसे बड़ा सत्य है और हम आप मैंसे जितने लोग हैं समय समय पे हम लोगों ने चीज़ें जानी हैं समझी हैं और पढ़ी हैं कि जो इस धर्टी पर आता है उसको जाना होता है जो इस धर्टी पर जनम लेगा उसे एक न एक दिन हमें आपको छुड़ करके जाना है हम आप लोग जितने लोग हैं ये सबसे बड़ा कड़वा सच है कि हम लोग जनम ले करके और एक ने एक दिन जाएंगे कहलाज जी ने अपने जीवन में बहुत सारे लोगों के सुख दुख में रहे होंगे समय समय पे आपने उसे अपनी जो भी समय से रही होगी कभी न कभी कहा होगा जो अपने इस तर से वो मदद कर से रहे होंगे उन्होंने मदद की होगी संगर्श करकर के जमीन से जहां वो खुद आगे बढ़े उन्होंने अपने साथियों को भी आगे बढ़ाया बिढान सबा से लेकर के मंत्री पत्तक पहुँचे जो कोश उनों ने जोड़ा बनाया वो समाज के लिए बनाया मुझे खुशी है कि जब हम लोग मिले थे एक बार पहले भी सधान जी के लिए लेकिन आज जब हम लोग याद कर रहे हैं उनको तो वो जहां भी होंगे जहां भी से भी देख रहे होंगे जरूर हमें और आप सब लोगों को आशिवाद दे रहे होंगे हम लोगों ने बहुतों को खोया है यहां पर मंच पर बैठे लोग कोई ऐसा नहीं है जितने अमने परिवार के किसी सदस को कभी ने तुम्हें खोया हो सामने बैठे लोग हैं आप भी अगर याद करते होंगे तो हम लोगों ने बहुत ओप खोया है जब मैं मुख्यमंती था मुझे याद है एक जिन सूचना मिली के दादा नहीं है रामकंदादा जी नहीं रहें यहां के वो गांदी थें और जब मैं पहली बार उनसे मिला था और अखरी बार मिला उनका केवल चिंतन वही था समाजवादी वो भी हमें छोड़के चले गए केलाज जी शोड़के तर लेकर बहुत सारे हमारे नेता हैं हमने आपने उन्हें जाते हुए खोते हुए देखा है अभी कुछ दिन पहले जब नेता जी हमारे बीच नहीं रहे और जिस समय वो बीमार थे अस्पताल में थे बहुत सारे लोग मिले आका के बहुत से लोगों ने नजाने कितने तरीके से दोआएं की पूजा पाठ किया हम लोग उनके साथ थे बहतर से बहतर इलाज अच्छी सची दवाईया जो कुछ कर सकते थे सब कुछ किया लेकिन वो हमें छोड़ करके चले गए लेकिन मैं आज ये कह सकता हूँ जब हम रामकर दादा जी को याद कर रहे हैं इस जगे जहां पर प्रतिमा लगी के राज जी की उन्हें याद कर रहे हैं नेता जी को याद कर रहे हैं जो कुछ विकास दिया वो अलग चीज़ है हमारे दुख मुक्सुख में वो साम मिल रहे वो अलग बात है लेकिन मैं यह कह सकता हूँ कि सबसे बड़ी विरासत में अगर कोई चीज हमें आपको सब को मिली है तो वो यह समाजवादी आंदोलन जो सब लोग मिल करके हम लोगों को देखे गए और जब कभी भी हम लोग याद करते होंगे उन्हें वो जहां भी होंगे जिस जगे भी रहते रहे होंगे हमें नहीं पता कि आदमी के जाने के बाद इनसान के जाने के बाद वो कहां चला जाता है अल्ला लग्स तरह के लोग जो धरम से जुड़े हैं प्रमपराओं से जुड़े हैं उनके अपने तरीके हैं लेकिन हम यह मानते हैं जहां भी होंगे वो हम लोगों को समाजवादियों को कहीं न कहीं आशी बात दे रहे होंगे और जो समाजवादी आंदुलन वो लेकर किया हैं उसकी जिम्यदारी हमारी आपकी बनती है इस आंदुलन को और आगे ले जाने का काम करना है हम आप जो आज बने खड़े दिखाई दे रहे हैं अगर वीरेंद आज विधायक हैं तो यह अपनी पिताजी का ही अंस हैं पिताजी हैं जो इन्हें सब कुछ देखे गए हैं हम मेंसे बहुत सारे लोग हैं जो अपनी मेहनत से आगे बढ़े हैं ऐसे भी हमारे साथ हैं जो लोग अपने आने वाली पिड़ी को देखर के जा रहे हैं हाँ जो हमें लाल प्टो भी मिली हैं और अगर काली सत्री बेहन करके रादनीत कर रहे हैं मैं इस मौके पर कह सकता हूँ नेता जी नहीं हम लोग को दिया और नेता जी की वज़े से हम लोग यहां पर पढ़े हैं इसलिए अगर उनके जीवन के बारे में हम लोग याद करेंगे नजाने कितने सुरण हैं नजाने कितनी चीज़े हैं लेकिन मैं कह सकता हूँ मैं बहुत कम समय के लिए रहा जब मैं सरकार में था कहलाजी मंतनी थे जो कोई भी बात वो लेकर के आते थे फैसा लेकर के हम तक आते थे हमने कभी भी उनके फैसले पर कोई बात नहीं रखी होगी जो उन्होंने का भई हमने स्विकार कर लिया वो पंचायती राज मंत्री भी बने सर्वे करना कौन से आरशन होगा क्या होगा यहां पर हमारे बरिश्ट नेतागरी बल्लाय म्यादा जी भी बैठे है वो जानते होंगे कितना मुश्किल काम होता है कौन सी जगे को क्या बना दे क्या रशन हो जाएं किस वार्ड को कैसे बना दे यह जमीनी राजनी वही जानता है जो जमीन पर रहता है और मैं समस्वा हूँ कहला जी जब थे तो उन्होंने उत्तव देज में वो भूमी का निवाई कि कहीं भी किसी तरह का कोई बर्शन नहीं लगा पाया बहुत सारे उन्होंने काम किये होंगे सडकें, पुल या और जगें हम लोगों से मदद देते रहोंगे लेकिन आज मैं देख सकता हूँ मैदान भरा दिखाई दे रहा है लोग सडकों पे है और कई हमारे साथी तो ग्यारा बज़े ही चल दी होंगे घर से और पहले चल दी होंगे अब तो शाम हो गई ये बहुत दूर से आये हैं ये बता रहा है नौ बज़े ही चलती है थे तो सोचो जो नौ बज़े चला वो आज अभी कितना समय हो गया सोचिए लेकिन ये गाजीपुर की अतियासिक धर्ती है ये समाजवादी धर्ती है ये वीरों की धर्ती है ये वो धर्ती है जिसने फौज में लड़ने के जजवा दिया है ये धर्ती से पैदा हुए लोग इतियास बुनाने का काम करते है हम चाहे उस्मान जी को याद कर ले है या पाकिस्तान के छक्के छुड़ाने वाले हमीर को याद कर ले है वीरों हमीर ये धर्ती वो है और नेता जी के अभान पर समाजवादियों के अभान पर यहां के लोगों ने हमीसा इतिहास बनाने का काम किया है इस बार तो हो है हाला कि ये गाजीपूर ने पहली बार नहीं कई बार पहले भी इतिहास बना चुके हैं लोग बताते हैं कि चरन सिंग जी के जमाने में जब दूसरे दल का पूरा रुत्वा होता था तब भी यहां पर लोग चरन सिंग जी के कहने पर एक एक बोट डाल करके समाजवादी आंदोलन या किसानों की लड़ाई लड़ने वाले के पॉच्छ में बोट डाल लगा जब मैं यहां पर सभाओं में आया था चुनाओं की सभाओं में जब यहां आया था यहां पर लोग सुनना नहीं चाहते थी वो इंतजार कर रहे थी कि बोर्ट कप डालने का मौका मिलेगा मंच रहा होगा मंच से दूरी खतम कर दी थी यहां के नाज़मानों ने मुझे याद है और केवल गाजीपूर में नहीं उस चुनाओं में मैंने गाजीपूर से लेकर के आखरी आपके शामली से लेकर के उन इलाकों में भी देखा था कि अगर कहीं चुनाओं सवास समाजवादियों की थी तो बल्ली और जनता का कोई हिसाब किताब नहीं था कोई रोप भी पाया आज रिजन्ट कुछ भी आगया हो किसी की भी सरकार बन गई हो लेकिन जनता जनता की सरकार तो केवल समाजवादी बना सकते हैं दूसरे लोग नहीं बना सकते हैं जनता के बीच अगर आज भी कोई याद कर रहा है तो वो समाजवादी लोगों की सरकार याद कर रहे हैं यह सरकार तो कुछ ही नहीं सरकार क्या है यह सरकार सोचोआ यह कोई सरकार है अब यह दिल्ली की सरकार ने एक फैसला लिया है हाला कि चौदे तारीख जो फरवरी के होती है बड़ी अलग तारीख है इसको मैं पीड़ी की दूरियां मानूँ क्योंकि हमारे बुजुर्द पूशेंगी हैं मैं क्यों चौदे तारीख की बात कर रहा हूँ यह जो चौदे तारीख को भारती जंता पार्टी ने नए तरह का फैसला लिया है हाला कि दिल्ली वालों ने लिया है लगनों वाले पता नहीं मनाएंगे के नहीं मनाएंगे फैसला दिल्ली से हुआ है पत्गार साथी जो चिठी निकली वो सहीए की नकली है जब मैंने उसको पढ़ा पहली बार कि बारती जंता पार्टी के लोग 14 फर्वरी को कोई हग दिवस मनना चाहते हैं अब मुझे नहीं पता ये अंग्रेजी का शब्द है कि हिंदी का शब्द है अगर ये अंग्रेजी का शब्द है तो इसका मतलब कुछ और है अगर कोई कंफ्यूज हो जाएगा हिंदी के लेकर के तो इसका पूरा का पूरा गुर्डगोवर हो जाएगा कैसे लोग है बताओ ये जो मुबाइल चलाने वाले तो समझ रहे होंगे इने पता नहीं ये पता नहीं कौन से प्रेम में कहां उल्जे हुएं बीजेपी के लोग इने मित्रता भी करने नहीं आती इन बीजेपी के लोगों को मित्रता भी करने नहीं आती और कभी कभी हम और आप लोग अगर डॉक्टर साथ को दिखाने जाएं और डॉक्टर हमारा आपका बलड टेस्ट करने या कोई जानकारी करें तो कभी कभी कहते हैं कि आप में इस बिटामिन की कमी है अगर मालीजे कोई बिटामिन की कमी है तो डॉक्टर साथ आपको इस बिटामिन की गोली दे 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 इतने दिन खाईए आप उसके बाद सस्थ हो जाएंगे और हमारे गाओं के लोग जरूर जानते होंगे अगर हम आकड़े निकलवाएं PSC और CSC अस्पताल के क्योंकि जब मैं गुरगपूर का सरकार में एक सिस्टम लगवाया कि आखिर का PSC और CSC में किसलिए लोग आते हैं तो जब जानकारी मिली तो यह जानकारी मिली के लोग अक्सर बहुत छोड़ी शोड़ी बीमारी के लेकर के आते हैं और PSC CSC में पहुंच करके जो गरीब हैं गाओं वाले बापिस नहीं जाते हैं जब तक उन्हें दवा न मिल जाए तो हम एक विवस्था बनाना चाहते थे इसलिए वहां कंप्यूटर लगा करके जानकारी हासिल कर रहे थे तो अगर वहां सबसे ज़्यादे लोग आते थे तो लोगों को शिकायत रहती थे कि उन्हें कमजूरी की दवा चाहिए कमजूर है बोलो या बुखार है उन्हें या विटामिन ए की कमी है बी की कमी है सी की कमी है लेकिन मैं देख रहा हूँ बारती जन्ता पार्टी को विटामिन ए बहुत मिल ला है इन्हें कमी नहीं है इन पर विटामिन ओबर हो गई है और इसलिए मैं कह रहा हूँ इनका हिसाब किताब देखोगे तो इन्होंने क्या खेल खेला सोचिया एक समय पर एक समय नहीं नहीं वो गलत समय रहे विटामिन नहीं मलब जो द्योग पती है एक समय पर याद होगा आपको इन्होंने पूरा का पूरा पैसा बंद करा दिया और कहा कि नोट बंदी होने के बाद भर्ष्टाचार खतम हो जाएगा काला धन बापिस आजाएगा वो याद कीजे वो समाजवादी सरकार थी और उस समय चुनाओं में जहां भी हम लोग जाते थे यही बात कहते थे कि रुप्या बंद होने से रुप्या हमारा काला सबेद नहीं होता है हमारा आपका लेंदेन काला सबेद होता है याद कीजे किस समय की बात है और आज कितने साल हो गए बैंकों में पैसा भर गया बैंकों में पैसा भरता चला गया और इन्होंने नजाने कैसी अर्थ व्वश्था बनाई कि कुछ उद्योगपती नजाने कितनी रफ्तार से आगे बढ़ने लगे और मुझे लगा कि दोजार चौबिस का जब चुना होगा तो बीजेपी कहेगी कि देखो हमारी अर्थ व्वश्था और अर्थ नीती ऐसी है कि भारत का उ दुनिया में नंबर एक हो सकता है कि मुझे लगा कि हो सकता है वो द्योगपती कि दुनिया दर नंबर एक पहुंच जाए कि क्योंकि नंबर दो तक पहुंचने तक कोई उसे जाता समय नहीं लगा सोचो कहां भारत जो गरीब देश है हमारे अगर आकड़े हम देखें तो जहां पानी पीने का इंतजाम नहीं जहां पर अभी भी पढ़ाई अच्छी नहीं बच्चों को कितावें नहीं मिल पा रहीं परियाप्त हम लोग खाना पीना नहीं खा पा रहें भैस्ता चार जहा सेरम सीमा पर हैं महगाई का यह आना में कोई चीज ऐसी नहीं जो सस्ती बची हो विजली महंगी खाद महंगी डियेपी महंगी हर चीज महंगी होती चली जा रही और उसके बाद बता हमारे देश का उद्ध्योपती नमबर दो पर और हमें लगा कि वो नमबर एक पर पहु से बोट मांगे और लोग सबक अच्छुनाव लड़ी लेकिन सोचो हिसाब किताब कैसा हुआ इस बार जो दो नमबर पर था वो पता नहीं कहां पहुंच गया कि कहां पहुंच गया कि मुझे तो यह लगता है कि जो साथ-ाट महीने सरकार के बचें कहीं कोई ऐसा हिसाब कि आनों बनाएं कि फिर उपर आ जाए है कि सोचिए कि यह सरकार की कमी है या सरकार का फैदा है कौन सी विटामिन मिल लई है जो यह भागता जा रहा हूंपर कोई तो होगी बात और क्या खोगलापन था कि कि किसी की एग रिपोर्ट आने के बाद हो दो नमबर से कहां चला ग यह जो वैलिएशन है जो आकड़े हैं आकड़े नीचे उपर हुए हैं लेकिन नजाने किसमें रुप्या खोया है हम और आप नहीं जानते हैं जिन्नों ने रुप्या खोया होगा हम और आप तो अख़वार में केवल कुछ संसाओं का देख रहे हैं जो सरकारी संसाइं है फ्रश्टेश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टि किसी अधिकारी ने कोई फैसा लिया और उसने इस बिजली विभाग के प्रॉप्रेंट फंड का पैसा एक प्राइबेट कंपनी में लगा दिया डी डी एच एफल में वो डी एच एफल कंपनी डूब गई इन बीजेपी के लोगों को दिखाना था कि बहुत इमानदार सरकार है उसने उन सबी लोग को जेल भेज दिया अगर उत्त प्रदेश में सरकारी पैसे का इन्वेस्टमेंट अगर प्राइबेट कंपनी में हो करके और अगर प्राइबेट कंपनी डूब जाए तो जेल भीजा जाता है तो हम बीजेपी के लोगों से जानना चाहते हैं आज भ मताओ कौन जेल जाएगा अगर यूपी में जेल जा सकते हैं तो दिल्ली में जेल क्यों नहीं जा रहे हैं वो लोग और याद कीजिए आप यही सरकार के लोग थे जो कहते थे घष्टा चार खत्म हो जाएगा कहीं लूट पार्ट नहीं होगी और आप से बेहतर कौन जानेगा यह समाजबादियों की देनस्व नंबर उसको एक सो बारे कर दिया पुलिस को लगा कि हमारा भी रेट पर जाना चाहिए सरकार ने सौ से एक सो बारे किया हमारी इमानदार पुलिस को लगा कि उनका भी रेट बढ़ गया है यह सच्चाई के नहीं सच्चाई हमारी आपकी सरकार होती थी अगर कोई एक डीजेपी एक दिन नहीं बना दो दिन नहीं बना तो यह हमारे अख़वार के मित्र भाई लोग हमारे अख़वार के मित्र भाई लिखते देगे देखिए कितनी नाकाम सरकार है कितने नाकाम मुख्यमंद्री के फैसला नहीं ले पा रहें डीडीपी बनाने का और अगर हमने किसी को अपने डीडीपी बना भी दिया मान लीजिए उसकी काबलेत के इसाफ से या उसके किसी और काम की बज़े से तो बताओ आरोग क्या लगता था कि ये समाजवादी लोग जाग के अधार पर और धर्म के अधार पर फैसला लेते हैं आज बताओ हमारे पत्तिकार साथियो जुगार के डीडीपी बैठें के नहीं बैठें अब मुझे ने शब्द है कि सरकारी शब्द क्या होगा उसके लिए जो पर्मानेंट न हो जिसका तक्ति पे नाम नहीं लिखा जा सकता तो बताओ वो जुगार के तो डीडीपी होगा न केवल जुगार का डीडीपी है बलकि चीफ सेकेर्टी भी एक बार टम बढ़ता है दो बार टम बढ़ता है तीन बार टम बढ़ेगा और आपकी सरकार होती थी तो हर एक चीज पर आरों बोल जाते थे तो सोचिए जो बड़े-बड़े उद्योगपती बुलाई जा रहे हैं M.O.E.U. साइन हो रहे हैं हमारे किसान भाई और नौजवानों धवराना मत ये M.O.E.U. कुछ नहीं होते हैं और मैं आपको सुजाद देता हूँ और अगर नस्थ निकले तो बताना अगर आप अच्छा सूट पहन लें ताई लगा लें और कहीं बीजेबी के दफ्तर के बाहर अगर आप निकल गए तो हो सकता है वो आपसे भी M.O.E.U. करवा लें M.O.E.U. करने के लिए आपको पैसे की ज़रूत नहीं है ड्राइ क्लीन करा हुआ सूट और एक बढ़िया टाई लगा के निकलोगे आप अगर बीजेबी वालों ने देख लिया तो आपसे भी M.O.E.U. करा लेंगे हम बीजेबी वालों से जानना चाहते हैं और ये जनता जानना चाहती है कम से कम पुर्वान शल्की जो इंतजार कर रही है कि विकास कब होगा क्योंकि मुझे याद है यही पर बीजेबी के बड़े निता आये थे और बड़े भासर दे गए थे कि दो हजार बाईस तक आये दोगनी हो जाएगी हमारे किसान भाईयों बताओ किसी की आये दोगनी हो गई हो तो बताओ अगर आये दोगनी हो गई हो तो बताओ किसी फसल की आपको सही कीमत मिल गई हो तो बताओ ये जितने बैटे हैं काईने करें खेते हैं लोगों पर खेती करने वाले लोग भी है सब हैं बताओ धान में लूट पहले हुई कर नहीं हुई और अभो रही कर नहीं हो रही बताओ हर फ़दल की तो ये M.O.E.U. कर रहे हैं बड़े बड़े उद्योगपतियों से हमें और आपको धोखा देने के लिए पहले नहोंने एक इन्वेस्टर मीट बुलाई थी और उस इन्वेस्टर मीट में बुला करके पांच लाग करोड के M.O.E.U. किये थे नहोंने पांच लाग करोड एक दो करोड नहीं पांच लाग करोड के M.O.E.U. किये थे और एक हम पीशे मुड़कर के देगे हैं हिसाब किताब लगाएं तो अभी जमीन पर कुछ नहीं उतरा एक बाद डिफेंस एकस्पो किया इन्होंने दुनिया की बड़ी-बड़ी कंपनिया जो असले बनाती हैं जो बड़े-बड़े जो फॉच को चाहिए हमारे असले आम्स या किसी और तरह की टेक्नोजी चीए उसकी बड़ी डिफेंस एक्सवो किया था हलांकि गाजीपुर में नहीं का उन्होंने कि यहां पर कोई टैंक बनाएंगे या गोला बनाएंगे या मिजाइल बनाएंगे हमारे गरीब बुंदेलखंड की जनता को कहा क्या आप बोट दे दीजिए हम मिजाइल बना देंगे महां की गरीब जनता ने बोट दे दिया मिजाइल आज तक नहीं बनी हुआ पर मिजाइल नहीं बन पारी हुआ पारे क्या सबना दिखाया मिजाइल बनाने का और पीशे मुणकर के देखो तो कहीं जमीन पर कुछ नहीं उतरा और अब सुना है कि बीस लाग क्रोड से जादे का M.O.E.U. साइन हो गए और एक M.O.E.U. पगड़ा गया अमरीका की एक कमरी जिसमें इन्युवस्ट्री एक कमरे में भी नहीं चल लगी दी सोचिए तो प्रदेशों के बड़े बड़े शहरों में गए M.O.E.U. करने वहां भी ठक गए तो फिस जिलों में चले गए हो सकता है गाजीपुर में भी कहीने कहीनों ने मीटिंग की हो M.O.E.U. की उत्योग पत्यों की गाजीपुर में की थी के नहीं की थी साओ जी बता है वो हमारे विधायक जी बता रहे हैं के यहां भी M.O.E.U. साइन हुआ अरे आप भी सूटूट पहन के जाते आपका भी M.O.E.U. हो जाता हूँ हवाजा से चलना पड़ेगा बताओ ब्राजील से कोई यहां आएगा बलिया उगाजीपुर में इंवेस्ट करने हैं कोई लॉट कानवाल इस तो है नहीं जो यहां पर कोई राच चलना और अंग्रेजों का वो अलग बात है कहां से आए और कहां पर उन्हें आखरी वक्त ह हो जानना पड़ा और कैसे इंवेस्टमेंट आए वाला आएगा अभी मैं बलिया के वैपारी बरिवार से मिलके आया हूं कि यह नहीं तरह का वैपार चला रहे हैं बीजेपी के लोग इनके हां बैंकों से नहीं मिलना है पैसा कुछ सूथ हो रहे हैं बीजेपी के पता नह कहां से पैसा ले करके आते हों वो बाट रहा हैं नोगों और इतना बाट रहे हैं इतना बशूर रहे हैं कि अगर कोई एक वाल ले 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 तो भापस अपने जीवन में नहीं कर नका बाहरा हैं लोठा इन्ट्रेस बिसूर ले और उसका परतान यह हुए एक नंदलाल बढ़ गई और सोची आज के समय पर कैसे आत्मत्या की उसने इन नौजवानों ने देखा भी होगा फेस्बुक पर लाइव करकर के आत्मत्या की बताओं इन बीजेपी के लोगों डूब के मर जाना चाहिए जो लोग एमोईू कर रहे हैं जो बड़े-बड़े मोईू कर रहे हैं और सूथ खोर वैफारियों की जान ले रहे हैं अभी उसके परिवार ने कहा कि बुल्डोजर नहीं चला बुल्डोजर नहीं चला उन पर जो सूथ खोर थे बीजेपी वाले मैंने कर यह सरकार का बुल्डोजर नहीं है यह बीजेपी का बुल्डोजर है यह बीजेपी का बुल्डोजर बीजेपी वालों पे नहीं चलता है यह दूसरों पे चलता है बुल्डोजर और यह जो बुल्डोजर की संस्कृति लेकर के आये है याद रखें इस सरकार वाले अगर बुल्डोजर यहां चला है तो बुल्डोजर बनना बंद नहीं होंगे बुल्डोजर बनने के बनने वाले कारखाने बंद नहीं होने वाले रता हम समाजवादियों के कितने नेताओं को कितना अपमानित किया नोंने जोटे मुकद में लगे हैं उनपे और यहां पर जितने कारकरता नेता होंगे मैसूस करते होंगे कि इस सकार में जोटे मुकद में लगते हैं अभी आपने देखा होगा कि खुछ दिन पहले कुछ लिखने पर F-I-R हो गई एक कारकरता पर तो हमें पुलिस हैट्वाट जाना पढ़ा वہी पुलिस हैट्वाट्र जो समाजबादियों ने बनाया वी दुअ में अगर पुलिस हैट्वाट्र देखें गे आप तो आपके वी पुलिस के लिए सबसे बैतिन पुलिस हेड़कॉर्टर बनवाया वहां जाना पड़ा क्योंकि कुछ लिख दिया तो उसमें जगणा हो गया बीजेपी वाले कुछ भी लिख सकते हैं उनके उनके पर कारवाई नहीं होगी अगर समाजवादी लोग लिख देंगे तो यह हो ज कि जात के अदार पर धर्म के अदार पर भेद्वाब है कि हमें लोग तंत्र में और समिदान में कहीं ऐसा नहीं है कि जात और धर्म की अदार पर हम भेद्वाब करें लेकिन भारती जंता पार्टी के लोग और इनकी सरकार में बैठे लोग लगातार इसी तरह का भेद्व कि हम जनता के सामने नहीं सवाल करेंगे बीजेपी से हम सदन में जा करके पूछेंगे उनसे क्योंकि जो हमारे मुख्यमंत्री हैं केबल समिदान की सबतनी लेकर के बैठें है वो किसी मठ से भी आये हैं और मठ पर तो इसलिए आगए क्योंकि उनके परिवार के लोग पहले मठ में थे अगर उनके परिवार के लोग मठ में नहीं होते तो शायद मठ पर नहीं पहुंच पाते उन्हें हमारा और आपका परिवार बाद तो दिखता है लेकिन उन्हें अपना परिवार बाद नहीं दिखाई देता है उनने अपना परिवार बात में दिखाई दे रहे हैं और इनके जो शु क्यों हमे सकते यहीविइन के लिए कहते थे एक स्परेद्वे के के लिए अगस्परेद्विए के लिए कि अन्लिया याद है कि नहीं है एंसाइवे को गासे यह समाजबादियों ने लूट की है अरे कभी लूट देखनी हो तो बुंदेल खंड एक्सप्रेस वे कि देख लेना क्या लूट कुई हो आपर प्रदान मंतीजी ने उद्घाटन किया इस देवने बारिश कर दी गड़े गड़े हो गया पूरा एक्सप्रेस में बह गया बुंदेल खंड का एक्सप्रेस में इसकी जो कीमत है उससे जादा कीमत लगा दी हुआ पर हमें दुख है इस बात का अभी मैं जाते हुए देखता आया हूं कि हमारे पुर्वांचल एक्सप्रेस में पर कोई ज़्यादा ट्राफिक नहीं दिखाई दे रहा है गाड़िया नहीं चल पा रही है और उतने भी लोग नहीं चल पा रहा है जितने समाज़वाली लोग रदके समय चल लिए दूसमें मुझे याद है जब हम लोगों ने शुरुआत की थी इसी हैदरिया पखनपुरा के पास जहां पर यह हाईवेंग फटम हो जाता है बताओ अगर एक इंच भी बीजेपी ने आगे बढ़ाया हो तो बतादो आप अगर एक इंच बढ़ाओ तो बताओ आप उसके आगे मैंने उस समय जिलादिकारी से पूछा एक दिन के बताओ यह हैदरिया पखनपुरा से आगे जा रहा है के नहीं जा रहा है एक्स्प्रेट वे बोले हमें पता ही नहीं है सरकार को सोची ने रही और यह इसलिए मैंने छोड़ दिया था मैंने कई बार प्रेस में का सदन में का और मैं आज फिर कहता हूं मैंने इसलिए छोड़ दिया था क्योंकि यह नोसी नहीं देते हमें अगर हम इस सड़क को और आगे बढ़ा करके ले जाते तो नहीं का यह कानून है कि 10-15 किलोमीटर के अंदर कोई टोल सड़क नहीं बन सकती है इसलिए मैं जानता था कि यह नोसी नहीं देंगे और अगर नोसी नहीं देते तो शायद यह एक्सप्रेस वे नहीं बन पाता है इसलिए मैंने 15-20 किलोमीटर छोड़ दिया आगे नहीं जोड़ा जा करके और उसके कारण यह सड़क बन करके तैयार हो गई और यह सड़क इसलिए बना रहे थे यह केवल चलने के लिए नहीं थी शहर को जोड़ने के लिए नहीं थी इसके आसपास हम मंडी बनाना चाहते इस्टिटूट बनाते एक साल की ट्रेनिंग पाते और कहीं नगी उन्हें रोजगारे नौक भी मिल जाती है हमारा अधूरा सपना वही रह गया हम लोग नहीं बना पाएं लेकिन दुर्भाग यह देखो जिने सरकार में मौका मिल गया एक बार नहीं दूसरी बार वो नही बना रहे हैं उस सड़क को आगे नहीं ले जा रहे हैं आगे नहीं ले जा रहे हैं और मैं आज इस मंझ से खड़ा होकर कह सकता हूं अगर समाजवादियों ने वो सड़क न बढ़ाई होती है ऐसी तो शायद देश के प्रधान मंतरी उस सड़क पर कभी अपना इस सड़क केबाल जोडने के लिए नहीं थी अपने गरीब किसानों को खुशाली के लिए थी और किसी ने सड़क नहीं मागी थी इस सड़क को हम लोगत सबसे बहजरीन बना रहे थे हमारे बाबा मुख्यमंतरी इसका डिवाइडर चुटा कर दिये ये डिवाइडर दस मीटर बारा मीटर होना था ये डिवाइडर कम कर दिया और बीजेपी का सबसे प्रियकाम सौचाले बनाना बाला हाला कि यहां तो सब जगे नाम लिख दिया लेकिन इसके आगे चुड़ने वाली जो सड़के आगरा लखनों है एक्सपेस ले आप देख लो ये उद्गाटन किया था हमारे मंतरी लोग बैठे हैं उस समय ये लोग मंतरी थे उद्गाटन जब हुआ तो अब आप लगनों से लेकर के आगरा देख लो कहीं आपका नाम नहीं दिखाई देना नेता जी का नाम है हम लोगों ने उद्गाटन करके नाम नहीं लिखा हम लोगों ने लेकिन बीजेपी की सरकार आई तो जहां सोचाले के लिए उतरते हुआ बीजेपी ने अपने नाम लिख लिए यह पताओ ये अगनीवीर जैजी विवस्था हम नौजमान साथियों आपसे कह करके जा रहे हैं ये अगनीवीर वाली विवस्था हमारे देश की सीमा की रच्छा नहीं कर सकती मैंने उस समय भी का और फिर कहता हूं मैं ये आदी अधूरी नौकरी हमारे नौजमानों का मनौबन नहीं बढ़ा सकती ये आदी अधूरी नौकरी चार साल जाएए आउट्सोर्स की तरह आप जाओं आपर जब तक ये बंदूग चलाना सीखेंगे तब तक ये घर बापिस आजएंगे आजकर जो मशीने जो टैंक हैं आप मैंसे कुछ लोग रिटायर होकर के आयोंगे फॉज से एक टैंक को चलाने में आठ साल दस साल लगते हैं दस साल में सीख पाता है टैंक चलाना कई मशीने आगे ही टेक्नोजी है उनको सीखने में टाइम लगता है आज मॉडरन हो रही है फॉज और यह बताओं ऐसी नौकरी भरती कर दे रहे हैं हम लोग कभी इसको स्विकाज नहीं कर सकते हैं हो सकता है आज हमारी ताकत नहीं है आज हमारे संसंद नहीं जाता है अगर कल संसंद होंगे या कभी मौका मिलेगा तो यह आदी अधूरी नौकरी अगनी वीर जैसी नहीं चलेगी परवने नौकरी होंगी क्योंकि हमारा नौजमान बर्दी पहन करके इस देश की रख्या करना चाहता है यह जो हमारे पड़ोसी देश है हमारे जो पड़ोसी देश है हमारा जो पड़ोसी देश है उनसे खत्रा बहुत बड़ा है मामूली खत्रा नहीं है यह सरकार स्विकार नहीं कर पा रही है आज क्यों आपको चीन का खत्रा है कहले लुहिया जी ने कहा लुहिया जी कहते थे पाकिसान से ज़्यादा हमें खत्रा चीन से है वही नेता जी कहते थे अगर आपको याद हो बाद मिला देना इसको मिला देना वही आपको याद होगा आपको याद होगा कि डाक्टर रामनुर उयाज कहते थे यह चीन से हमें बड़ा खत्रा है नेता जी ने भी यही का हमें चीन से खत्रा है आज अगर आप देख रहे होगे जहां पर सीमाएं हैं हमारी सीमाओं पर कब्जा कर रहा है और चीन एक तरह से नहीं हमला कर रहा है सीमाओं पर तो करी रहा हमें हमारे पर हमला दूसरा हमारा बजार कबजा कर लिया सोचो सीमा सुरक्षित नहीं चीन से और हमारा बजार भी कबजा कर लिया उन्होंने बजार भी कबजा कर लिया तो दो तरीके से हमें नुकसान पहुचा रहा है इल्ले हमें साब्दान रहना पड़ेगा और सादान इसलिए रहना पड़ेगा देश की अगर कोई विवस्था सुधार सकता है समाज को कोई नई दिशा दे सकता है तो वही समाजवादी लोग है जो दिशा दे सकते हैं यह जो एक्सप्रेस बने मुझे खुशी है इस बात की आपका दिल्ली से चल करके यह एक्सप्रेस जो बन करके आया है इसी की नकल बीजेपी के लोग कर रहे हैं जो नए उनके एक्सप्रेस बन रहे हैं इसी डिजाइन की नकल कर रहे हैं इसी एक्सप्रेस की जो डिजाइन ह वो इसी की नगल कर रहे है और हम समाजवादियों नजाने कितना काम करके दिखाया इसलिए हम इस मौके पर जहां पर अपने नेता केलाज जी को याद कर रहे हैं केलाज शायदब जी को जहां हमारे पहुत सारे नेता जिनको हमने खोया है चाहे वो लाम करन दादा जी हो नेता जी रहे इन लोगों ने हम लोगों को बहुत आगे का बढ़ने का रास्ता दिया हम लोगों को एक ऐसा रास्ता दिखाया हम लोगों जिस रास्ते से हमारा किसान और गाउं में रहने वाला खुशा लोगा और हमारा बुंगर भाई खुशा लोगा न कि एवल हमारा किसान दुखी है नौज़मान दुखी है बलकि बुंगर भाई भी हमारे दुखी है इन सब के साथ बजाने कौन सा खिलवारी सर्गार कर रही है अगर कुछ लोगों का पैसा बढ़ रहा है तो हमारे किसान की अम्दनी क्यों नी बढ़ रही अगर कुछ कारोवार और दुनिया में आगे बढ़ते चले जा रहे है तो हमारे बुनकर के हाथ में क्यों नहीं चीज़ें आ रही हमारा नौजमान क्यों खाली हाथ है अगर बीस लाग करोड के M.O.E. लखनू में हो रहे हैं अगर यहां के मंत्री विदेश गए घूम घूम कर गए देश और वो M.O.E. करकर के पैसा लगवाना चाहते हैं तो हमारा नौजमान विरुजगार क्यों है हम उसके हाथ में काम क्यों नहीं है यह लडाई बहुत बड़ी है क्योंकि उन्हें गाओं दिहात और गरीब से कोई परवा नहीं है अगर गाओं की त्लबने परवा होती तो हमारे किसानों की पैदवार की सई कीमत मिल लए होती हमारे नौजमान जो गाओं में भाग रहे धौट रहे मेनत कर रहे हैं उनको ऐसी टेमपरिर नौकरी नहीं देते तो हमने नौकरियां देते इनको और जहां तक सवाल हमारी गिंती का है ये कई लोग बार हम लोगों पे आरोब लगाते हैं कि है ये समाजवादी लोग भेदवाद करते हैं किसी का हग छीन लेते हैं मैं आप से कहना चाहता हूं ये समाजवादी पार्टी का अंदोलन जाती जन्रना का और तेजी से पढ़ेगा और हम लोग गौंग हो जाएंगे अपने लोग को समझाएंगे क्योंकि जब सब की गिंती हो सकती है तो हमारी आग की गिंती क्यों न हो और फिर हमें आरख्षिण में भेदवाव हम लोग के साथ अबादी में हम जादा गिंती में ही नहीं हम कही अगर चीजें बदल सकती है बड़े बड़े फैसले अगर सरकार कहती है कि हमने इतनी सॉलमान लेकर दिखा दिये अगर उन्होंने कुछ फैसले लेकर के दिखाएं है याद कीजिए हमने हर्थ सभा में कई बार कहा कि समाजवादियों को मौका मिल जाएगा तो तीन महीने के अंदर जाती जर्गना करके दिखा देंगे हम सरकार में नहीं आए लेकिन देखो आपके पॉडोज में बिहार में जाती घटा शुरू होगई के नहीं होगे अगर बिहार कर सकता है जाती जर्गना यूपी तो फास आगे है समाजवादी होते तो आज जाती जोटा उसका पुदिर में हो रही होती कोई रोख निए सब कुछ बेज दे रहे हैं अभी एक मुख्यमंत्री जी के साथ हम लोग कारकर में गए ते तरंगना वांके मुख्यमंत्री किसी आट सामने हम सब को बढ़ाया था कि वह समाम एक मुख्यमंत्री बड़ी अच्छी बाफ़ करें उन्हों ने कहां कि यह रेर्ट ट्रेइन एलाइटी तरकारी संसा सब बेच रहे हैं एकि-एक करके बेस्दिया, मानीय का जहाज, पोट में दिया, रेल्वेस बेस्दी हमाई जाज बेस्दि इवाई जाज्दों के अध्रये पेस्दिये इक चीज करी लिए नहों θα आst एक glory लिए सब्गिया में उद्धिया då इसलिए इसलिए हमें और आपको बिल करके और जोड करके काम्याब होना है अलागी हम लोग बाई लेक्शन में आजम गड़ पीशे रह गए थे उसके कारण को ही हो लेकिन मैं जानता हूँ इस बार गाजी पूर से लेकर के आजम गड़ से होते हुए और आखनी तक आप देखना समाजवादी सपार्टी की तो नगे की तुझा जात है तो पहले पुलिस की सेटिंग की पुलिस की सेटिंग की अधिकारी की सेटिंग की आप उन्हों ने ये भी तरह किया कि कौन पुलिस वाला जाएगा कूर नहीं जाएगा वहां पार और जनता को भी लालस दिया सचो लेकिन मैं मुझे खुशियत बात की इतने भी हमारे मंच में निता बैठें और बहुत सारे साथी यहां से गए थे गाजिपूर से आदमगर से बनारस से बलिया से वह लोग गाउं गाउं बैठ करके उन्हों में संजा दिया और बढ़ना वै विजेपी का पता ने लगा, वहाँ पर बीजेपी कहां भाव भाभा ले हैं ? इसलिए जहाँ आपने अथिहासिक परणाम दिया है यह विकास नहीं कराइगे कि यह मारा आपको विनास की करीं लेकि जाएगी यह जो बजट है इनका यह जो बजट आए दिली वाला यह विदाई बजट है इसके वान कोई बजट नहीं ला पाए लोग बजट है को बित्र को बचाने में लगे हुए बित्र और सच्चाई भी यह है कि मित्र की पैचान बुरे वक्त में होती है अगर मित्र डूबा है तो हम लोग देखेंगे मित्र बचा पार है कि नहीं बचा पार है यह बात तो समझ गये होगे ना को कुछ लोगा कि बात नहीं मानना कुछ अधर ओगे तो कभी उधर होगे उधर उप उनकी बात मत मानना कि श्क्तर वाइब जब आधी है नियाद होगा जब मैं आया ता चुनाँ में तभ भी मैंने गाना पूरा करके दिखाया था कुल सरा framing चल संयासी मंदर में हैं हम लोग इतना ही सोच के उन उनको फोश्ब लिए कि जड़े बड़े अच्छा काना है---- लेकिन कभी इसकी दूसरी लाइप समझ लेना पड़ लेना क्या लाइना दूसरी इसकी और चल सन्याजी मंदर में तुम्हारा कुछ हमारा कुछ बजए का गुनों का क्योंकि हम गाने में तेज नहीं उतना गानावाना नहीं का सकते लेकिन सुनाए उसके दूसरी लाइन यह कि कंगना बजएगा सैड अब रात में करना बजा रहें दूसरी साल में जाकर लिए नाम बदलने वाले हैं हमें खुशी है कि हमारे मंच में भी ओम्हारा जी है इन नाम बदलने वाले अगर हैं तो ओम्हारे पास वह एक पर नाम इसे इनके चक्कर में मत पुढ़ हूं ये गरीबों को धुगा देने वाले लोग ये पॉलिटिक्स में बिजनसमें हो गए हैं बिजनसमें ये राजदी इसको बिजनस समझ रहे हैं हम समाजवादी लोगों ने भरुसा किया और जो कुश कर सकते दें त्याक गड़बंदन ने हम लोगों ने त्याक करकर कर गड़बंदन बनाने के काम किया सो लेकिन अब आने वाले समय में समाजवादी पार्टी कई गड़बंदन करने ये अपनी अगली अगली ताकत पर सायक्ल पर सबार होकर के चलेगी और जो साथी साथ हैं उन्हें लेके चलेंगे बस कोई नया गड़वन्दर नहीं कोई राजनी में एक्सपरिमेंट नहीं अब केवल अपने किसान और नौजवानों पे भरोसा करके और बुनकर भाईयों पे भरोसा करके अगले चुना में साइकली साइकल लड़ने वाली है